आज आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही गाढ़ी मलाईदार basundi की रेसिपी। आप कोई भी व्रत उपवास में इसे बना सकते हैं। आज आपको ऐसा तरीका बताने वाली हूँ कि सिर्फ 10 से 15 मिनट में आप इतनी गाढ़ी मलाईदार basundi घर पर ही बहुत आसानी से तैयार कर सकते हैं।
हेलो दोस्तों, मैं हूँ हेतल और kitchen kraft recipes में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
गाढ़ी मलाईदार basundi बनाने के लिए सबसे पहले तो हम कोई भी भारी तली वाली कढ़ाई लेंगे। तो यहाँ पर मैंने ली है लोहे की कढ़ाई। आप कोई भी इस तरह की जो थोड़ी सी चौड़ी कढ़ाई है ना, या फिर पैन है नॉनस्टिक, उसका इस्तेमाल कीजिए। पतीले में कभी भी उसे ना बनाए, क्योंकि जो भाप पैदा होती है ना उससे फिर जल्दी से ये बनती नहीं है। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा पानी लगा दिया है ताकि हमारा जो दूध है ना तले में चिपके नहीं। तो यहाँ पर मैंने 2 लीटर फुल फैट वाला दूध ले लिया है। जब भी आपको basundi बनानी है तो आप फुल फैट वाला दूध इस्तेमाल में लीजिए, यानी ऐसा दूध जो आपने गर्म नहीं किया है और जिसके अंदर से मलाई नहीं निकाली है। तो 2 लीटर दूध ले लिया है और दूध को पहले हम उबलने के लिए छोड़ देंगे। इतनी क्वांटिटी में से आप 6 से 7 लोगों के लिए ये basundi बनाकर तैयार कर सकते हैं। देखिए दूध की क्वांटिटी अभी कितनी है और आपको इसे सिर्फ 20% ही कम करना है, यानी ज़्यादा उबालना नहीं है। हम एक ऐसी ट्रिक अपनाने वाले हैं जिससे कम समय में आपकी बहुत गाढ़ी मलाईदार परतों वाली basundi तैयार होगी। तो दूध जब इस तरह से उबलने लगे तब हम क्या करेंगे, थोड़ा सा दूध अलग निकाल देंगे, क्योंकि आज आपके साथ मैं शेयर करने वाली हूँ kesar pista basundi की रेसिपी। तो थोड़ा सा दूध अलग निकाल देंगे और उसके अंदर हम केसर को भिगो कर रखेंगे ताकि बहुत ही बढ़िया सा उसका कलर आ जाए। तो उबलता हुआ इस तरह से दूध ले लीजिए और उसके अंदर थोड़ा सा केसर डाल दीजिए और इसे साइड में छोड़ दीजिए। जब आप केसर को इस तरह से भिगो कर रखते हैं ना तो बहुत बढ़िया इसका कलर आ जाता है। मार्केट में से जब आप kesar pista basundi लाते हैं तो उसमें येलो फूड कलर डाला जाता है, लेकिन घर पर आप इस तरह से केसर को दूध में भिगा कर रखेंगे तो बहुत बढ़िया सा कलर आ जाएगा। और आप चाहे तो इसके अंदर थोड़ा सा येलो फूड कलर या फिर थोड़ा सा हल्दी पाउडर भी मिला सकते हैं। और यहाँ पर मैंने काजू ले लिए थे, 1/3 कप काजू है जिसे मैंने गुनगुने पानी के अंदर 15 से 20 मिनट पहले भिगोकर छोड़ दिया था। अब क्या करेंगे, काजू को हम ग्राइंड कर लेंगे। काजू डालने से बहुत ही बढ़िया हमारा जो दूध है ना गाढ़ा हो जाएगा। मार्केट में से जो basundi लाते हैं उसे गाढ़ा बनाने के लिए कॉर्नफ्लोर का इस्तेमाल किया जाता है, जो हम व्रत उपवास में नहीं खा सकते। तो यहाँ पर मैंने काजू लिए हैं, इसे थोड़ा दरदरा ग्राइंड कर लेंगे और फिर जो दूध उबाल रहे हैं ना उसमें से थोड़ा इसमें मिला देंगे, तो बहुत ही बढ़िया सी स्मूथ इसकी पेस्ट बनके तैयार हो जाएगी। और काजू की पेस्ट आप जब डालेंगे ना तो बहुत बढ़िया एक टेस्ट तो आएगा ही आएगा काजू का, लेकिन हमारा दूध है ना जल्दी से गाढ़ा हो जाएगा। तो कम समय में आप बहुत ही गाढ़ी मलाईदार basundi बना सकते हैं। और साइड में देखिए दूध उबल रहा है तो जो भी मलाई जमा हो रही है उसे भी हम निकालते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे। और गैस की फ्लेम को यहाँ पर मैंने स्लो ही रखा है, बीच-बीच में आप चलाते जाना।
अगर आप गैस की फ्लेम को फास्ट रख रहे हैं तो आपको कंटिन्यूअस चलाते रहना ज़रूरी है, नहीं तो दूध तले में चिपकेगा। तो देखिए, यहाँ पर मैंने जो हमारी basundi है इसे बहुत ही बढ़िया टेक्सचर देने के लिए खोया इस्तेमाल में लिया है। तो ये तकरीबन 200 ग्राम खोया है। इस तरह से आप इंस्टेंटली कम समय में गाढ़ी मलाईदार basundi बना सकते हैं। तो जो खोया है उसे हम थोड़ा सा कद्दूकस कर लेंगे ताकि वो एक समान हो जाए। और अगर आपने फ्रिज में रखा हुआ खोया लिया है तो आधे घंटे पहले उसे निकाल कर बाहर रख दीजिए ताकि वो हल्का सा नरम हो जाए। तो मैं सारा जो खोया है इसे कद्दूकस कर लेती हूँ। तो देखिए, दूध हमारा साइड में स्लो फ्लेम के ऊपर उबल ही रहा है, तब तक हम ये दो तैयारी कर लेंगे। काजू को बहुत ही फाइन पेस्ट बनाकर तैयार करेंगे और जो मावा यानी खोया है इसे कद्दूकस करके रख देंगे। और हमारा जो दूध है वो अभी हमने जितना रखा था उससे ट्वेंटी परसेंट कम हो गया है। वैसे जब आप basundi बनाते हैं तो आपको दूध को फोर्टी फिफ्टी परसेंट तक कम करना रहता है, तभी वो कहीं जाके गाढ़ी मलाईदार बनती है। लेकिन आज जो ट्रिक अपनाने वाले हैं ना, उससे बहुत जल्दी ये हो जाएगी। तो बस इस समय पर इसमें हम मिला देंगे चीनी। तो यहाँ पर मैंने थ्री फोर्थ कप चीनी ली है। अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो आप चीनी की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं और कम मीठा चाहिए तो क्वांटिटी घटा सकते हैं। तो चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग प्लस माइनस कर दीजिए। वैसे हमने जो यहाँ पर खोया इस्तेमाल में लिया है ना, वो फीका वाला है, लेकिन उसमें भी नेचुरल मिठास रहती है और काजू में भी रहती है, तो चीनी आप उसके अकॉर्डिंग डालें। चीनी डालने के बाद पानी होगा तो थोड़ा सा वो पतला होगा, लेकिन थोड़ी देर में फिर से वो गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा। तो देखिए, अभी जो कंसिस्टेंसी है वो सही है, इससे ज़्यादा हमें उबालने की ज़रूरत नहीं है। अब इसके अंदर डाल देंगे काजू की पेस्ट। जब आप काजू की पेस्ट डालें तो कंटिन्यूअस इसे चलाते रहे, भले ही आपने स्लो फ्लेम रखी है क्योंकि काजू जल्दी से तले में चिपकता है। तो कंटिन्यूअस इसे चलाते जाएँगे और इसी वजह से हमें भारी तले वाली कढ़ाई लेनी है। अगर आपके पास लोहे की कढ़ाई है तो आप उसका इस्तेमाल कीजिए, आपको बहुत बढ़िया रिजल्ट मिलेगा लोहे की कढ़ाई के अंदर। तो जैसे ही आप काजू की पेस्ट डालेंगे ना, आपको ऐसा लगेगा कि जैसे काजू की पेस्ट ऊपर आ रही है, दूध के साथ अच्छे से मिक्स हो नहीं रही है। लेकिन जैसे जैसे काजू की पेस्ट पक जाएगी दूध के साथ तो फिर आपको ऐसे अलग से बिल्कुल भी नज़र नहीं आएगी। तो काजू की पेस्ट डालने के बाद आपको तीन से चार मिनट स्लो फ्लेम पर इसे इस तरह से कंटिन्यूस चलाते रहना है। तीन से चार मिनट के अंदर ही हमारा जो दूध है वो गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा और जो काजू की पेस्ट आपको अभी दिख रही है थोड़ी सी ऊपर, वो भी नज़र नहीं आएगी, दूध के साथ बहुत बढ़िया से मिक्स हो जाएगी। तो देखिए, तीन से चार मिनट में ही हमारा दूध गाढ़ा हो गया है और आप देख रहे हैं कि हमारा जो चम्मच है उसके ऊपर इस तरह का कोटिंग हो गया है।
तो बस इससे ज़्यादा हम इसे नहीं उबालेंगे, क्योंकि जब ये ठंडा होगा ना तो और गाढ़ा होगा और फ्रिज में रखेंगे तो उससे भी ज़्यादा गाढ़ा होगा। तो जो दूध हमने रखा था केसर मिला के वो इसमें डाल देंगे। देखिए केसर पहले से भिगो दिया था गर्म दूध में तो बहुत ही बढ़िया सा इसका कलर आ गया है। और अगर आपको कम लग रहा है तो आप इसमें थोड़ा सा फूड कलर डालिए या फिर थोड़ा सा हल्दी पाउडर भी मिला सकते हैं। हल्दी पाउडर आपको सिर्फ वन फोर टी स्पून डालना है, उससे कोई भी टेस्ट में फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन बढ़िया कलर आएगा। अब फ्लेवर के लिए यहाँ पर मैंने इलायची पाउडर डाला है आधा टीस्पून, और फिर डालेंगे इसके अंदर हम खोया। तो खोया आपको पहले नहीं डालना है, इस तरह से काजू पेस्ट डालने के बाद दूध गाढ़ा हो जाए उसके बाद ही हमें खोया डालना है। और kesar pista basundi बना रहे हैं तो यहाँ पर मैंने थोड़े से पिस्ता स्लाइस कर लिए थे, इस तरह से वो डाल दिए हैं तकरीबन एक टेबल स्पून। तो ये तो basundi का बेस है, आप इसमें से कोई भी फ्लेवर वाली basundi बना सकते हैं। अब सबसे लास्ट में हम खोया ऐड कर देंगे और खोया ऐड करने के बाद एक से दो मिनट ही इसे गैस के ऊपर रखना है और उसके बाद गैस बंद कर देंगे। खोया डालने से बहुत ही बढ़िया इसका टेक्सचर आता है। अगर आपके पास खोया नहीं है तो आप मिल्क पाउडर भी डाल सकते हैं, लेकिन जो टेक्सचर है ना वो ये खोया डालने की वजह से ही आता है। बस अब दो से तीन मिनट अब रहने देंगे और फिर गैस को हमें बंद कर देना है। हमारी जो basundi है वो तैयार हो गई है। और अभी आपको ये थोड़ी सी ऐसा लगेगा कि पतली है, गाढ़ी नहीं है, लेकिन जैसे जैसे ये ठंडी होती जाएगी बहुत गाढ़ी होगी। तब तुरंत ही हम क्या करेंगे, एक अलग पतीले के अंदर इसे निकाल देंगे और निकाल कर आपको इसे ऐसे नहीं छोड़ना है। देखिए काफ़ी गर्म है तो आप इस तरह से इसे चलाते जाए, नहीं तो क्या होगा कि उसके ऊपर मलाई की एक परत जम जाएगी और वो फिर खाने में अच्छी नहीं लगेगी। तो आप इसे पंखे के नीचे छोड़ दीजिए और इस तरह से चलाते जाए तो फिर पाँच से छः मिनट में आसानी से जल्दी ठंडा हो जाएगा। तो देखिए अब ये ठंडा हो गया है। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा इसके अंदर केवड़ा एसेंस डाला है, ये टोटली ऑप्शनल है, अगर आपके पास नहीं है तो आप उसे स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन केवड़ा एसेंस ठंडा हो जाने पर ही डालें। तो देखिए अभी ये गाढ़ी हो गई है और फ्रीज में जब रखेंगे ना इसे तो और गाढ़ी हो जाएगी। तो जब भी आपको सर्व करनी है उससे दो घंटा पहले बनाकर आप उसे फ्रीज में रख दीजिए। देखिए फ्रीज में रखने के बाद ये कैसी गाढ़ी हो गई है। तो कम समय के अंदर बहुत ही बढ़िया आपकी basundi तैयार हो जाएगी अगर आप इस तरीके से बनाते हैं। तो दोस्तों कहाँ से आप रेसिपी देख रहे हैं, कहाँ से मेरे साथ जुड़े हैं, कमेंट में ज़रूर बताना। रेसिपी पसंद आई है तो दोस्तों और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करना। तो फिर से मिलेंगे नई मज़ेदार रेसिपी के साथ।